में के बाद स्वागत है आपका लोगसवाद चुनाव में समाजवादी पार्टी को मिली बंपर जीट से अखिलेश यादव गदगद हैं अखिलेश यादव अब उत्तर प्रदेश की राजनीती को छोड़कर केंद्रिय राजनीती के लिए जाने वाले हैं अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी दफ्तर पर हुई बैटक में कई बातों पर जो फैसला हुआ है उस पर उन्होंने करहल सीट छोड़ेंगे इस पर कहा है कि जल्द ही बताया जाएगा जो फैसला लिया जाएगा लेकिन ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर यूपी में फेर नेता विपक्ष कौन होगा देखी रिपोर्ट लोगसभा चुनाव में अखले शादो ने जिस रंडीती के साथ बंपर जीत हासिल की जिस फ्लानिंग के साथ पार्टी को 5 सीट से 37 सीट पर पहुचाया अब उसी एनरजी के साथ वो सेंट्रल प्रॉलिटिक्स पर फोकस करने वाले हैं यानि अखले शादो अब उत्तरप्रदेश की राजनीती को छोड़ कर केंद्रे राजनीती के लिए जाने वाले हैं मुझे खुशी है इस बात की कि जनता ने पीडिये पर और इंडिया गड़बंदन पर फरोसा किया और उसका पड़ाम ये हुआ कि जो लोग कहते थे कि डबल इंजिन की सरकार है जमीन पर जो चीज़ें नहीं दिखाए दी उसकी नाराज़गी देखने को चुनाओं में मिली उनके किलाब और उसी का पड़ाम ये है कि भाते जिनता पार्टी बहुत बुरी तरहारी दरसल अखिले शादो कभी केंडर तो कभी प्रदेश की राजुनीती में दाव आजमाते रहे लेकिन इतनी बड़ी सफलता उन्हीं पहले कभी नहीं मिली अखिले शादो पाचवी बार सांसद बने है तीन बार कन्नौच से सांसद रह चुके हैं 2022 में करहल से चुनाव लड़कर जीता फिर आजमगर लोगसभा छोड़ दी थी एक बार फिर कन्नौच से सांसदी लड़ी अब अखिले शादो ने साफ कर दिया है वो करहल छोड कन्नौच के रास्ते दिल्ली की राजुनीती में एक्टिव रही कि दरहे लोगे इंपरी के कारकरताओं से माचीद भी की दिल्ले का भी काम थिया और उन लोगों से मैंने कहा भी अब जब दो जेके से चुनाव में जी दिया हूँ तो एक सीट छोड़ी पड़ेगी तो बहुत चल्दी में नहां समामे अपना जो हमें सीट छोड़ी उसकी चनपरी देगे अब लोग तैय कर लेंगे फैसला यही हो कि जिससे पार्टी को और भी बूची मिले पार्टी का ओप और गोट पड़ेगी ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है अखिलेश के दिल्ली जाने के फैसले के बाद अब करहल सीट पर कौन लड़ेगा और यूपी में नेता प्रतिपक्ष का पद कौन संभालेगा इस पर भी चर्चाएं शुरू हो गई है सूत्रों की माने तो अब करहल सीट पर तेश प्रताव यादो चुनाव लड़ सकते हैं यूपी में नेता प्रतिपक्ष का पद श्युपाल यादो संभाल सकते हैं। श्युपाल अब विधायक दल में सबसे वरिस्टतम सदस्य है। राम अचल राजभर जोकी अमबेट का नगर से विधायक हैं, उनके रास्ते भी नेता प्रतिपक्ष के लिए खुले हुए है। नेता प्रतिपक्ष पीडिये से ही बनाया जाए। जिसमें सबसे पहला नाम श्युपाल यादो का है। बाद में किसी और का और कुछ ऐसा ही मेसेज श्युपाल यादो की देते रही है। अगर ये देखा जाए तो समाजबारी पार्टी दो सो मिधान सवाद से जाजा जीती है। तो अगर आज नेतिक्ता के आधार पर वहाद्री जन्टा पार्टी अजिस से इस् तीबाते करके चुनाओ कराए जाएं। तो फिर उत्तर प्रेश में अखिलेश यादव के अगुवाई वाले समाजवारी पार्टी निष्चित उत्तर प्रेश में इस परस्ट बहुमत की सरकार बना लेगी यानि अखिलेश यादों को पूरा यकीन है कि वो सेंट्रल पॉलिटिक्स में और बहतर कर सकते हैं क्योंकि अगर इंडिया गठ मंधन में सहयोग्यों की भागेदारी को देखा जाए तो कॉंग्रस के बाद सबसे ज़दा सीट लाने वाले पार्टी समाजवादी ही है और पार्टी को इस मुकाम पर पहुचाने वाले अखिलेश यादव ब्यूर रिपोर्ट फ्यूज एटी